12 जुलाई पिसले चोपेश घंटा में उरिशा में मेनी प्लेसेस में हलका से मुध्धम बारेश हुआ हाइस्ट बारेश मिला बालाशुर का निलगीरी में 40.0 mm सिजनल अभी जो स्थीती हमारा हुआ है इसमें 265.3 mm रेनफाल 1 जुलाई से आज 12 जुलाई तो टोटल हुआ है सावी खोताई समाय 335.8 mm तो 21 percent काम हुआ है तो deficit काटगरी में है अभी 16 districts में अवरा deficit काटगरी में है बाकी districts में normal काटगरी में है और भद्रप district में सबसे काम रेनफाल हुआ है इसमें 60 percent और more 60 percent deficit है तो लार्ज डेपिशेंट भाद रेट की स्टिक्स में हैं बाकी क्योंज़ और जाजपूर और गौज़फू तीयत इन डेपिशेंट में भी 40% और मोर डेपिशेंट है बाकी डेपिशेंट में 40% से बिलो है अभी अमारा जोकाल लो प्रिशेंट एरिया उष्सेंटल वे बेंगल अंदवोदेश कोस्त का पास हुथा वो अभी है बड़ इसका साउट वर लोकेशन में है योशेंट में इसका भी लोकेशन साउट वर लोकेशन में है तो इसका बाद से हमारा rainfall only lie हलका से मुध्धम बारिशी रहेगा बहुत ज़्यादा intense rainfall होने का chances नहीं है उरिशा में एक दो जाका में heavy हो सकता है अगला 24 hours में मेलली मालकानगीरी कुरापुडा शुंदर गार्डिस्टिक्स तंदर है बाकी mostly हलका से मुध्धम बारिशी रहेगा अगला 5 दिन के लिए जो हमारा forecast है next 24 hours में mini places में हलका से मुध्धम बारिश होने का chances है most mini places में फिर काल तेरा तरिक में भी हलका से मुध्धम बारिशी mini places में होगा फिर हमारा 14-15 शोलो इसमें मली कुछ-कुछ थानपारी हलका से मुध्धम बारिश रहेगा intense heavy rainfall होने का chances कम है आज next 24 hours में अभी जाओ heavy rainfall एक-दो जागा में हो सकते extreme south, मालकानगीरी कुरापूट और सुंदर गार्ड डिस्टिक्स में नर्ट में भूबनेश्चार city में जो है अभी generally cloudy sky रहेगा एक-दो spells हलका से मुध्धम बारिश होने का chances है